चालो करते हैं हम लोग है ना कॉडिनेट के अंदर का सीन क्या है ठीक है अगला कल्दा के अपनको ने जो डिविजन कर लिया था न उस डिविजन के आगे का पहला पॉइंट लिखेगा बहुत ही काम का पॉइंट है ठीक है फिर्स पॉइंट लिखेगा इफ लाइन जोइनिग टू पॉइंट्स देखेगे बहुत ऐसे पॉइंट बदा रहा है जो वाके बहुत काम के हैं और आपके चीजों का आसान बनाते जाएंगे धीरे-धीरे टीक है, if line joining two points A X1 Y1 and B X2 Y2 टीक है, is divided by is divided by X axis टीक है, then ratio इस उकलट हो minus X1 upon X2 X axis है न, गुल्टा minus Y1 upon Y2 then ratio is equal to minus y1 upon y2 ठीक है न भई बहुत काम की बात है इसको ज़रा इससे पहले कि आके जाओं मैं आपको इसका ज़रा थोड़ा analysis करके बताएता हूं कानी क्या है आपको तो यह याद रखना जो मैंने बताया ठीक है न वो नहीं जो आप समझने वाले यह दो बस समझ में आना ची कानी क्या थी कैसे कैसे हो गया कि यह सर ने क्यों बोला मालीजो को एक line है जिसके अंदर a करके एक point है और वह point है एक करके एक point है जिसके नाम है x2 y2 और यह जो अनों का मिलने वाली जो line है करता है यक्क्साइब है करें इस वाला दो नहीं मैं पॉइंट मैं रिख मानने रहे हैं और जाय है यह वाला इसको मैं ले रहें दो इस पूरी गानी के अंदर हम लोगों को इक पॉइंट सरकार बता चुकी चुब चाहिए वाला इसका Y कोडिनिट कितना है 0, तो मैं तो direct उसकी help ले लूँ हूँ, क्योंकि मुझे पता है वो point है ना, मुझे क्या निकाल ला है, मुझे तो ये पका करना है कि आप ये बात मांजाओ कि M1 upon M2 येतना है मुझे तो ये prove करना है, मुझे ये पका करना है इस पूरे उसमें, कि M1 upon M2 is equal minus Y1 upon Y2 है क्या होगा, तो मैं Y coordinate बता था, M1 into Y2, बोलता ना यही, M1 into Y2 कितना, Y2 plus M2 into Y1 है ना बाई, और अपवान में कितना, M1 plus M2, ready, Y coordinate जो मेरी तरह से निकलता हूँ, ये निकलता, बट सरकारी Y coordinate कितना निकल बेटा, 0, तो मैंने सामने, हमने सामने बेटा दिया, देगे ना, तो add X success, मैंने यह बात यहां पर लिख भी दी, क्या X success थे, X success ये कारण ये सब चमतकार हुआ, ready, और जैसे मैं ज़रा हूँ, ये cross multiply होगा 0 में, और अगर ये cross multiply हो गया 0 में, तो M1, Y2, plus में M2, Y1, plus में कितना, M2, Y1, एक कड़ो कितना हो गया 0, इसको उदर उचका दिया, उचका दिया, ये minus का M1, M2, Y1 हो गया, अब मैंने यहां पर M1 को बुला लिया, और M2 को मीचे से सरका लिया, थेका उदर की तरफ अल्रेडी किया रहे चुका, Y1 upon Y2, होगया के नहीं होगया, प्रूफ, तो M1 upon M2, ये जगड़ो में, minus का Y1 upon Y2, ये चीज़ मेरे को पक्की करनी है, अच्छा, अब ये, मैं आपको ठेके, next point, ugly point भानू, आपई, हाँ, next point भी बात करता हूँ, अगला point लिखेगा, राट है, लिखेगा, ठीक है, अगला point है, if line joining 2 points, आपई से ये वाले 2 points लिखेगा, if line joining 2 points, A, X1, Y1, and B, X2, Y2, and B, X2, Y2, लिखेगा, इस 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 इस, then ratio क्या होगा, बस, direct minus का X1 upon, X2, बिल्कुल, है न, minus, आप प्रूफ करने की जुरूद नहीं है, अब की बार क्या होगा, प्रूफ में, बताएगा कोई बच्चा, X0 हो जाएगा, हो गया, अच्छा, अगला point लिखेगा, next point है, है न, point number 3, third point, है न, बई, third point यहां करता है, ठीक है न, अच्छा, if line joining, if line joining, two points, हाँ, दोड़ा gap लेके लिखना में समझ दा रही, if line joining two points, A, A वाला और B, A वाला, है न, point लिखेगा, A, X1, I1, B, X2, I2, if line joining two points, is divided by, is divided by, another line, ठीक है, अपकी बार, न, X axis आया, न, कुछ आया, another line, ठीक है न, line देरगे, Y is equal to, कितना, A, X plus B, Y plus C equal to 0, ठीक है न, divided by, a line, कितना, A, X plus B, Y plus C equal to 0, then ratio will be, न, लिखे लिजेगा, then ratio, is equal to, कितना, minus का, A, X1, plus B, Y1, plus C, अपॉन में नीचे कितना, A, X2, plus B, Y2, plus C, right away, लोग क्या करते हैं, बस, इंतिजार करते हैं, बस, एक बार line देदे, क्योंकि formula तो रटा होता है, खट से नहीं use कर लेता है, A, X1, plus B, Y1, plus C, अब उन में A, X2, plus B, Y2, plus C, आप में से कितने लोगों के समझ माँ हैं, यह line दिखरी आपको, यह उपर वाली value कहां से लाएंगे वो, line के अंदर क्या डाल देंगे, X091, फिर, नीचे वाली value के लिए क्या कर देंगे, X2, बास, दोनों को रखना है, रखते हैं अंजर आगया, देगे न, अच्छा, यह बार minus को बूलना मत, बार वाला minus, है न, already है, अच्छा, अब यह, लेकिन एक काम की चीज होगी, इस वाली बात को ज़रा समझने के लिए एक काम कर दें, है न, बाई, एक कानी के अब photo क्या है सर, समझाओ ज़रा, इसकी photo क्या है, मान लिजे किसी के मन में आगे, इसकी photo क्या है, है न, अपने एक line पकड़ी, यह दोनों को मिलाने वाल line है, इसका नाम है A, और यह वाला point हो गया, कितना है, X1, Y1, और यह B है, कितना हो गया, X2, Y2, रट है, यह, इन दोनों को मिलाने वाल line जो है, यह अच्छानक से कोई एक line आती है, ऐसे है न, इस तरह से, और वो इसको divide करके चलिया आती है, इन सम रेशो, M1 इस तो M2 में, है ना भई, M1 और M2 में divide करके बाग गई, रट है, और यह line की equation क्या है, AX प्लस में कितना, BY प्लस C कोड़ो 0 है, हम लोग को पता करना है, M1 अपॉन M2 कहां से लाए, इस बार पिशली बार जीतना लखी काम नहीं है, पिशली बार जैसे काम नहीं है, भई हमार को पिशली बार तो क्या पता था, X coordinate यह यह पार तो कुछ भी पका नहीं है, लफड़े ही लफड़े है, तो जाएंगे कैसे, तो अब की बार तो क्या है, हम पसी के, तो हमने इस point को मान नहीं लिया, क्यों नहीं भई, point है यह वाला point P, इसको हक मान लिय रइट है, हाँ, अब तोड़ा लंबा गाम है है ना वाई, जारा ध्यान से जवान है, जैसे ही मैंने हक माना, मिरे पास ना तो H है ना मिरे पास K है, लेकिन मैं इतनी बार जानता हूँ, यह HK जो है इस line पर है, तो मैंने पहली चीज़ अलग से करके रग ली, HK, रहे हैं आ KH प्लस में BK प्लस C इकोड़ो 0 होगया, रहे है बई, इस वाली बात को अपने पकड़ लिया, अच्छा, अब आगे चले है अपन, पॉइंट नमबर 2, ठीक है हम लोगो तो रेशियो निकालने से मतलब था, अच्छा, अब अपने ही लोग एक बात और जानते हैं, आप म KH प्लस में M2, Y1, अपन में नीचे कितना, M1 प्लस M2, यही होगा, अच्छा, जैसे मेरे पास H और K की वैलू आगई ratio से, तो मैंने यह वाली वैलू उठाई, H और K की और यह उड़ा करके, इस H और K की जगए बढ़ दी, नहीं आया, बात पकड़ मारी है, है ना, क्यों M1 प्लस M2, रटवी, प्लस, यहां पर आखर देगा था, B, Y, Y कि से कितना, M1, Y2, प्लस में कितना, M2, Y1, अपन में नीचे कितना, M1 प्लस M2, अपन में नीचे कितना, M1 प्लस M2, आलाकि दिखने बड़ा कौफ ना, लिग रहे है कि यह पदा नहीं यह भड़ा ही यह अब दुनिया की नज़रों में क्या क्या बच गिया वो दिखा देता हूँ दुनिया की नज़रों में बच गिया A M1 X2 प्लस में कितना A M2 X1 प्लस में कितना B M1 Y2 प्लस में कितना B M2 Y1 प्लस C M1 प्लस C M2 यही तो बच्चाँ बई, एक कोड़ो 0 अब आपने क्या किया ना, इन इन लोगों को मार कर दिया देखो एक तो इसको मार करा मैंने अच्चा एक इसको मार करा और एक इसको मार करा, आपको पता है इस तीनों में किया common है M1, ओंबन, दिखरा है कि नहीं M1 common ले लिया M1 के common लेती है आप लोगों को अंदर ये अंदर क्या दिखने लग गया AX2 प्लस में कितना BY2 प्लस C दिख्या के ने दिख्या अच्छा और बाकी बच्चे तीनों जो लोग रहे ये ये और ये तीनों में क्या common है M2 M2 common आया जितने में M2 common आ रहा था उसको उदर उच्का लिया है आप equal to को उदर उसे जाते हैं minus का M2 हो गया है और अंदर ये अंदर क्या common ले गया हो अपनी दरफ AX1 प्लस BY1 प्लस C दिख्या है आपको अब M1 के नीचे M2 लगया तो दुनिया को दिखने लग गया M1 upon M2 is equal to में minus ये वाली चगे को पकटे रखा AX1 प्लस में कितना हो गया BY1 प्लस C दिख्या है और hold divided by नीचे वाला इस वाली पार्टी को नीचे उचका दिया AX2 प्लस में BY2 रड़ है प्लस C रड़ है प्रूफ हो गया है ना कर लीजे आगे चलते है लिग लीजेगा A-fresh ओ अच्छा ठीक है मैं आपको फिर बता रहा हूँ यह जो भी हम लोग प्रूफ कर रहे है न Not at all important आप इसको पर दिमाग नहीं लगाएंगे आपका काम है सिरफ काम काउं के पॉइंट नोटिस करना हातों आज शॉर्ट नोट्स बनाना चालू कर देना स्टेट लाइन के अंदर अगर आप पूरी कॉपी मिलाएंगे न नहीं समझ में आएगा शॉर्ट नोट्स रोज के रोज त्रियार करना क्योंकि हम वैसे भी 40 मिनट ही पड़ रहे है तो कोई इतना लंब चोड़ काम भी नहीं हो तो कि आठेक इफ रशो इस नोट गिए लेग ली इफ राशो इस नोट गिए आख़े लिया है यथे लैबड़ görla आएस फिना चार पॉइंट यी है अगली प्र Alg फेकिन अंतों कर法 striking को सुनना क्य aerospace DDITE n coordinate of the point ठीक ना trisecting ठीक ना trisecting 1,2 and 4,5 ठीक ना find coordinate of the point trisecting 1,2 and 4,5 यह आपको पता है trisection का मतलब क्या होता है 3 बराबर बागों बाटना यह ना 3 equal parts में बाटना अगर बाइद वे बात चल रही है 3 equal parts में divide करने की तो देखें साथ कानी ही है इस कानी को समझ लिए ना A अपने को 1 point दे दिया 1,2 ठीक ना और B करके 1 point दे दिया जिसका नाम किया 4,5 अच्छा 2 point आए और इन्होंने 2 point ने 3 बराबर बागों बाट रिया मुझे ये D और ये E दिख रहे है मुझे D और E से मतलब है D और E के coordinate निकाल ले अब काम की बात क्या D के coordinate नहीं पता इसे तो मैंने हक माल लिया इसको अपन कुछ P Q माल ले मैंने अपनी तरह से point माल लिया अच्छा सबको काम की बात ये और भी पता है कि ये सबका ratio 1 is to 1 है एक ही बार बोलूँगा ध्यान से समय देना भई है ना ये सबको पता है ये ratio 1 is to 1 is to 1 है अब काम की बात क्या मुझे तो D और E के coordinate निकाल ले तो मैं add a time तीनों को नहीं उठा रहा मैं एक time पर किसी एक को उटा रहा हूं ये दे मैंने D के लिए बात चला ही है ना for D सबसे पहले किसके लिए बात चला रहा हूं for D D के लिए बात करा हूं D इस समय पर पूरी कानी को 1 is to 2 2 में बात रहा है दिखरा है आपको 1 is to 2 में बात रहा है अगर यह 1 is to 2 में बाढ़ रहा है तो h की value की अगर मैं बात करता हूँ तो h is equal to 1 into 4 1 into 4 याद है ना तो 1 into 4 plus में 2 into 2 into 1 2 into इसका वाला x एक नहीं 2 into 1 और whole divided by 1 plus 2 similarly k की अगर मैं बात करता हूँ तो k is equal to कितना निकल जाएगा 1 into 5 y coordinate y के लिए लड़ेगा रहा है ना बाई 1 into 5 plus में कितना 2 into 4 2 into 2 2 into इसका वाला 2 तो 2 into 2 divided by नीचे कितना होँ जाएगा 1 plus 2 तो finally कितना होगया 4 और 2 6 divided by 3 कैने अगरा अंसर होगे 2 इधर कितना होगया 5 plus 4 9 9 divided by 3 बाले तो 3 तो इसलिए अपने पास में D point के coordinate क्या है समंगने लगे 2,3 रेड़ बाई ये D coordinate आ गया अच्छा अब बात करता हूँ किसके लिए second point E के लिए 4 E रेड़ बाई E की अगर मैं बात करूँगा तो E के coordinate निकाल ले तो इसलिए E के लिए बात करेंगे न तो अपन ये खेल जलते है हाँ बई हाँ बई इसलिए E पे बात चल रही है E के लिए हमारे को बताए ये ratio 2 है और ये वाला ratio कितना है 1 अब मेरे को निकालना E के लिए P की value निकालूँगा तो इस बार क्या होगा 2 into 4 और 1 into 1 बात पकड़ माई कि नहीं है P के लिए बात करता हूँ तो देखो एक सकीन हाँ मैं इसकी बात कर रहा हूँ P सकड़ कितना होगा 2 into 4 ठीक है 2 into 4 प्लस में कितना 1 into 1 डिवाड़ बाइ नीचे कितना 1 plus 2 और उधर की तरह Q की अगर मैं बात कर रहा हूँ तो Q is equal to कितना आ गया Q is equal to 2 into 5 ठीक है बाइ 2 into 5 प्लस में कितना 1 into 2 और बाइ नीचे कितना 1 plus 2 जिसकाँ लग कितना आ गया 3,4 तो यह वाला 4 आ गया जिसकाँ लग P Q is equal to जिसकाँ बताया आप लोग ने ठीक है ना कितना आ गया 3,4 है ना बाइ यह एक हाँ तो मने बास point आगे ना कौन-कौन से point आगे एक तो D और एक आ गया अज़र काम की बाद है एक और ठीक है ना Trisection के दोरान एक छोड़ा रस्त अभी है ठीक है ना और वो जोड़ा रस्त तक है यह सारे points अगर आप गौर से लिखेंगे एक बार ज़रा दुबारा से बिछाता हूँ ठीक है ना हाँ यह वाला point अगर देखा था 1,2 है D point जो आपने निकाला हूँ वो निकाला 2,3 दिखरा आपको 2,3 अच्छा और E point जो आपने निकाला 3,4 और अगला point जो आप लगए निकाला वो 4,5 है है ना यह तो given है है ना बई तो अगर आपने इसे किसी ने गौर किया A, D, E, और B यह सारे के सारे points AP में दे AP में दिख रहा है आपको AP के अंदर चल रहा था सारा केल AP में चल रहा था और यह ही होता है अगर मान लीज़े 4 बराबर भागो माटना हो 2 बराबर भागो माटना हो तो हर बार AP का कारेकरम चलता रहा है तो लोग क्या करते हैं बस सिरफ ratio मिला मिला के खेलते हैं ratio से मिला मिला करके अगला point सोच लेते हैं और कैसे सोच लेते हैं जैसे मान लीज़े मेरे को तीन हिस्सों में divide करना है तो इसके और इसके बीच का gap इसके और इसके बीच का gap दिख रहा है इन दोने के बीच का gap कितना हुआ 3 divided by 3 कर देना क्यों क्यों कि trisection हो रहा था और यही अगर 4 इससों बाटना होता तो divide by 4 कर देता रहने हैं तो अपन क्या करते हैं पूरे का gap निकालते हैं कैसे निकालते हैं gap हो गया कितना 4 minus 1 यहां से देखा था था 4 minus 1 और यहां से देखा था था 5 minus 2 और whole divide by 3 करते हैं तो जैसे divide by 3 करते हैं तो यह 1-1 आजाता है इसका होता है हर चीज में 1-1 add करना है इसमें एक एक जोड़ोगे 2-3 आजाएगा इसमें एक एक जोड़ोगे 3-4 आजाएगा इसमें एक जोड़ोगे है कि नहीं तो बस यह वाला एक मैटर लगाते हैं, खट से हैं कुशन ना अंसर बन जाता है है ना, अगर यही by the way suppose करो, अब यह 0-0 भी हो था अगर यह 0-0 भी हो था तो भी आपसे कुशन बन जाता दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है बस आपको सिरफ gap divide by 3 करना है बस आपको यह पता होना अच्छी equally divide हो रहा है कि नहीं हो रहा है equally divide हो रहा है कि नहीं हो रहा है पूरी कानी कैसे चल रही है, equally divide हो रही है तो तो हो जाएगा, नहीं तो आप रोग देना आणा बई बस यह, अगले कुशन में बात करते है दीगें, अच्छा, और कोई जरुरी नहीं है कि यह आपको trisection घागा के दे कि trisection करो, trisection करो अडले point पर जाओ, फटाबट हाँ वै, अगले पर लिखे काट line joining, A यह दे रखा है और B दे रखा है, तेगें, इस डिवाइड़ पाइ PQR, इस डिवाइड़ पाइ PQR, तेगे न, such that such that AP is equal to कितना, PQ is equal to में कितना, QR है न, is equal to में, RB line joining, this is divided by PQR, निकाल लोगे, करिए न, बदाओ, तुमारा कितना बना, QR इसका अंसर, वन किया? पी बदाओ, तो यह दो बात कर रहे हो, हाँ, मैं तो मना यही नहीं करने था बात करने से रोक करो ना यार खूब बते करो, यह आगले पॉइंटको पर चर्चा कर रहे था है अपने लोगों क्या कर लिए था, एक गति निकाली थी ? 3,4 और B कि वैलू क्ति है निकाली थी ? 3,5-2 रहे नो बै, अच्छा यह वाल की इस को माल लिए था यह वाले नहीं तो एक स्विन गैप कितना आगया जीरो और दूसरी तरस है एक में टीपिटेंग चार माइनस माइनस दो माने सिक्स बाई फॉर आया ना अचा जैसे डिवाट बाई ऐसा ही ना हाँ यह अगर देखा दा तो कितना आगया जीरो और यह पे कितना आगया 3 by 2 माने आपने हो गया करना है हर बार इसमें X में तो 0 जोड़ना है और Y में 3 by 2 3 by 2 है कि नहीं जोड़नों के देख लिए देख लिए देख लिए इस पर 0 जोड़ने हैं तो माइनस करना है क्या अच्छा कैसे बता आपको बहुत ही बढ़िया हाँ बैलकूल देखो 4 से गटते गटते लिए जा रहे है सही है लेकिन गटाना आपको डेट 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 कम करते जाओ 3 by 2 3 by 2 माइनस होगा अब यह तो अकल लगा नहीं पड़ेगी ना जल्दी से पहुंचना जाता है छोड़ी से अकल लगी यहां तो 3 आई गया 0 गटाया है गटाया ठीक है ना यह भी 3 आए गया यह वाला भी 3 आगया क्योंकि 3 तो सरक ही निरा हर किसी में 0 गटाना है गटाना अज़र 4 में से डेट गटाया धाई रह गया डाई को दुनिया वाले 5 by 2 बोलते हैं डाई में से भी 1.5 गटा दिया एक बच गया एक में से भी 1.5 गटा दिया माइनस आप बच गया और माइनस आप में से डेट गटाया माइनस दो हो गया लो कुशन कलम नहीं अरे इसी को तो कहते हैं धिमाग कुश्यन के अंदर इसी के तो पैसे मिलेंगे एक नहीं खट-कट-कट-कट आंसर निकाला चोटा रस्ता पकड़ा हाँ बैई 4 इससो माटना था न तो 4 से डिवाइड 3 इससो माटना था यही तो पिछली बार किया था अपने यहाँ 3 से डिवाइड कर दिया छोटा रस्ता है अब इसमें भी अगर तकलीफ है तो मतलब मुश्किल हो जाएगे न जाएगे ने बही अच्छा हाँ हाँ क्यों नहीं कर सकते इन दोना का मिटपांट निकाला 3,1 इन दोना का मिटपांट निकाला ये फिर इन दोना का मिटपांट निकाला वो क्यों नहीं कर सकते करो है ना अच्छा ये वाला वी हो गया अच्छा आगए की बात करते हैं ये तो क्या है छोटो-छोटो गयं में कोई मतलम नहीं है है ना थोड़ा अच्छी चीए कब इपी चलते है ठीक है next point के पर बात करते हैं अगला point पर करते हैं है ना भी अच्छा इससे पहले कि अपन अगले point तक पहुंच जाए है ना मेरा पे कुछ बाकी भी था ड्यू भी था है ना before इससे पहले कि अपन ये सब leave करके आगे चलें ठीक है before leaving anything and going into the centers of the triangle अभी तक कजितना भी यह अभी तक कर जितना भी ए उस part की तक की summary लगा देता हूं और main point लगा देता हूं है ना आपको यहाद दिलाजता हूं अब तक हम लोगों के क्या क्या पढ़ लिया है ना types of triangle पढ़ लिये यहादे कितने तरह के triangle होते हैं है अच्छा और कौन सा अब काम की बात करते हैं और हमने और क्या पड़ा पड़ा क्वाइटर पड़ा क्वाइटर में भी चार पर नजर रही है ना कौन कौन सा चार पर रही पैरलोग्राम रेक्टेंगल इस्वायर और इसके सिवाद दो और जने हमने जबरतस्ती पड़ लिए एक तो काइट और एक ट्रेपेजियम यादा के आपको है ना यह सब हम पड़ चुके हैं अच्छा और आगे करते हैं यादे ना हम लोग अब गर बाही दोए बात करते हैं किसकी कोडिलेटर गी तो कोडिलेटर की नी अगर पता करनी होते है तो नेचर पता करने के लिए हम सबसे पहला क्या पता करते हैं अगर कुछ बच गिया है यह समय ने का था ब्रीफिंग तो अपन सबसे पहले आगले पॉइंट पर चलने से पहले ब्रीफ कर ले दें तो इससे पहले कि अपन आगे जाएं कुछ काम के बाते हैं जो अब लोगों ने अब तक नहीं बोली इन पैरलोग्राम के अंदर सब इक दम सारटका बराबर है्ट आभी सी डि मैं यह वापिस यह भाए दिलायता हूँ अपोजट साहिं से मैं होति है डाइगनाल्स अन इक्वल होते है यादे ना अपोजट साहिंस रेस सेंट सीम और डाइगनाल अनिक्वल है काम की बात कि फाने है कि ये कोई भी दो एंगल ले लो कोई भी side के दो एंगल ले लो, ये और ये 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 हाई ये, और cyclic order में चलते जोरो, सब का answer पाई होता है माने A plus B, है ना B plus C sorry, A plus B is equal to B plus C, is equal to C plus D is equal to में कितना, B plus A and everything is, पाई घड़े बई, पहला काम हो गया ठीक है, अच्छा second point लिखे ला, लिखते चलना ही आप मेरे साथ, है ना, बिल्कुल भी time नहीं है, इसके अंदर मैं briefing कर रहा हूँ, चल जल दी ठीक है, second point लिखे गा रड़े, second point क्या वो भी सुन ले ना अगर हमने ये आँ तक लिख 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 लिया तो second point है, है ना, कि अगर माली जे मुझे area निकालना है, अगर मुझे area निकालना है, तो मुर्य पास मैं अगर ये वाली side की lane तक अगर A पड़ी है, है ना, और ये वाली side की lane तक अगर B पड़ी है, right away, ठीक है, तो मैं ये जानता हूँ, कि जैसे मैं diagonal को मिलाऊंगा तो मैं यह लिख देता हूँ area of parallelogram area of parallelogram is equal to me 2 times the area of area of triangle abd सोचा आपने abd abd मने यह वाले triangle का double है ना यह वाले triangle का दुबना अब वो बता ही यह वाले triangle का area मेरी नजर में क्या है two into में half ab sin a सोचो sign a a कौन है यह यह पर a कौन है यह यह वाले angle a पर बनने वाले angle a कौन है small a याद है ना वो कौन सा तरीका half ab sin a half bc sin a याद है ना वही वाला फंडा लगा है है ना half ab और इन दोनों के बीच का angle angle a ले रहा हूं मैं ready लेकिन इस वाले के अंदर वो a और भी वो नहीं है आमने समने वाली side नहीं है सिरफ साथ वाली sides है ठीक है ना बई हाँ एडजरसेंट size तो answer हो गया कितना a b sign है ठीक है पहला answer ठीक है second पाज हो second point किया केता है second point के भी चर्चा कर लहाँ है यह length किती है D1 है और यह length किती है D2 तो आप में से हर एक जना इस बात के लिए agreed है देखें कि वो यहां से यहां तक की length को D1 upon 2 पढ़ेगा यहां से यहां तक की length को किता पढ़ रहा है D1 upon 2 अच्छा यह यहां से लेकर यहां तक की length को किता पढ़ रहा है D2 upon 2 यहां तक तो का अच्छा दूसरी बात किया ना अब मेरे दिभाग में बात नमबर् 2 आ रही है बात नमबर् 2 ये आ रही है कि मैं अगर बाई दवेर इस ट्रायंगल आरिया निकाल दो wygląda इस ट्रायंगल का ये वाल एंगल कितना ये 5-theta कितना हो गया 5-theta very short अच्छा आप समाजना दरा इस वाले triangle का area is equal to हो गया half d1 by 2 into d2 by 2 into दोनों के बीच का angle sin theta रैट है कि नहीं एक मिंट के लिए मैंने ये वाला area इस वाले point को अगर मैं अच्छा ओ मालने तो चलो बहुत अच्छा नाम दे दिया अगर मैंने इसे किसी ने triangle में किसका area बूल लिया एडियो एडियो का area बूछा तो मैं बोल रहा हूं कितना half पहला कितना d1 by 2 right away d1 by 2 half d1 upon 2 into में कितना d2 upon 2 into में इन दोनों के बीच का angle कितना sin theta right away अच्छा मैं इस व क्या half ये वाली लेंड किती डी 1 by 2 ये वाली लेंड किती डी 2 by 2 क्यों क्योंकि दोने तो बराब है तो अग्की बार मैं लिखूंगा कितना half d1 upon 2 into में कितना sin phi minus theta हाँ या ना और आपको बताई ये क्या है sin theta clear है कि नहीं इसका area वापे same आएगा अलांकि दिखता नहीं है ये लगता नहीं है कि ये दोना angle का area से में लेकि मैं indirect लिए एक और question cover कर गया चाहिए और ये triangle का area same है same न भई अच्छा फिलाल ADO का area आगया अच्छा मेरे को तो निकालने किसका area area of parallelogram तो area of parallelogram क्या होगा बिल्कुल इस गड़ों में 4 into में triangle ADO into 2 into में कितना sin theta and finally it is 1 upon 2 D1 D2 sin theta right away triangle sorry parallelogram का area ये एक और चीज़ है जो काम की निकल गई हमारे लिए ठीक है बहुत सारी ये सी चीज़े हैं जिनके उपर मैं अभी चर्चा नहीं कर रहा लेकिन आने वाले टाइम में बात करता रहूंगा ठीक है उनमें parallelogram की briefing होगी हाँ नेक्स पॉंट ले रहा हूँ first का A B ये वाला point होगा C ठीक है now coming to the next point that is D लेकल इजरी का फटाफट से area of parallel ठीक है नब वेन length of parallel sides distance between parallel sides distance between parallel sides parallel sides are known ठीक है बई अगर by the way distance पता हूँ क्या distance का मतलब समझा जेता हूँ फटाफट से आप अगर जल्दी से देख लें तो ये अपने वास parallelogram है अगर ये parallelogram है तो distance का मतलब समझा जेता हूँ distance का मतलब हो गया इन दोनों लाइनों के बीच का distance इन दोनों लाइनों के बीच का distance है ना ये थोड़ा आपको अब थोड़ा extra imaginative होना पड़ेगा distance ये रड़े ये distance है यदा perpendicular distance होती है तो मैंने इस पर perpendicular डाला ये distance बन गई रड़े ऐसे ही मैं perpendicular इस पर डाल रहा हूँ ये distance है इन दोनों लाइनों के बीच की perpendicular distance है ना इसको मैंने नाम दे दिया P1 इन दोनों लाइनों के बीच की perpendicular distance को मैंने नाम दे दिया P2 बस मैंने जिर्व आपके इमेजिनेशन की बात करिए वरना अगर कोई वाके में कोई थोड़ा समझदर बंदा है तो उसे पता हो ना चीक है 90 डिग्री अंदर भी बाहर बनेगा रेकिन या फिर फोटो गराब हो जाएगा आपका दिल भी गराब हो जाएगा चोड़ यार रे एरिया निकाले के लिए मेरी थोड़ है कि मैं यह मिलाऊंगा और मैं आपको बताऊंगा कि मेरे पास में मेरे को सिरफ पीवन पीटू में निकाला पीवन पीटू में थोड़ देखना दे रहा है मेरे पास में एरिया निकाले के लिए जगे क्या है मेरे को यह ट्राइंगल अगर बाई देवे डिस्टेंस बता है पीवन भीट हो क्या से दो सेंग हो दो अच्छी चीज बुची है ना हमसे अच्छी चीज बीट है ना थोड़ा और साइटी भी कर देदा हूं तो तक मैं अपनी उस्ट वाली बात को भी अटा देदा हूं फिक है पीटू वाली बात को आप सोच ले ना ठीक है देखो सोचने की जगह दे रहा हूं मैं आपको मैं यहीं बनेगा यह वाले का पीटू है लें लो मपिस वेक्रेटएट पीवन पीटू को यूज करना है बस मेरे को सिर्फ पीवन पीटू बता है और कुछ नी बता लगजिक लगा पीवन पीटू को कैसे यूज करूं मैं क्या क्या theta क्यों लिया है मतलो आप ऐसे ही निकाल लो answer निकाल लो बस कैसे भी करके दिमाग के गोड़े दोड़ो P1 P2 बता है आपको area बताना है answer बता है answer बता है लो मैं आपको answer is का P1 into P2 into cosec A यह वाला side है no P1 into P2 into cosec A अब तो बन जाएगा आप में से कहीं उसे आप चलो भटा भटा भट दिमाग लगा रहे हैं आप लो क्या करें क्या करें P1 into P2 into cosec A रस्ता दीखा दू रस्ता वो यह है इस triangle का area निकाल ला है उसका दुगना करना है number one तो आपके दिमागे पहली चीज़ के लिए रोदा निजे 2 into half वो कट चुका है 2 into half कट चुका है अब base into ID काम का है height किती है P1 height किती है P1 base नहीं पता base तो दिया ही नहीं ना अब base निकालो बस base यह answer किसी को पता है यह length किती है यह निकालने है आपको इसको एक बार के लिए X मान लो यह angle आपके पास पड़ा है इस angle का नाम क्या है अरे A इस angle का नाम क्या है A दिख रहा है क्या आपको यह वाला angle A अगर यह A है तो इसके सामने वाली साइड क्या हो गई perpendicular साथ वाली साइड क्या हो गई hyperneuse अच्छा hyperneuse और perpendicular लोग लेके कां साथ प्रेको लो अरे hyperneuse और perpendicular P upon H यादा गया तो P2 upon X is equal to कितना हो गया sine हो अगे निवा तो X is equal to कितना हो गया, P2 कॉसे के, बराबर है कि नहीं, और area of parallelogram के उपर चल रहा हूँ, area देखो कितनी कटा कट कटा कट निकल गया, area is equal to में half into twice, याद रहा है, 2 into half, twice कर रहा हूँ, into half कर रहा हूँ, into में base, base की बात करता हूँ, base बने X, लिख दो, into में height, इस triangle की height कितनी, P1 लिख दो, इस काउंटल ये cancel out हो गया, X की जगे बें कितना लिख दो, अब P1, P2 कॉसे के, area आ गया, पसान, अगले question में आ जाते हैं, next, हाँ बई, next टालाएं, second, rhombus, rhombus में अगर ये की चीज़े काम की, देखाना, rhombus के अंदर क्या काम के चीज़ें, वो याद दिलाएं तो, rhombus, photo AC वाली, चाहिए है, सब को पता है, ये वाली side किती है, ये वाली side होते है, D1, और ये वाली किती होते है, D2, सही है, सबसे पहले, area की अगर बात करती है, तो area कितना होता, half D1, D2, ये तो पता ही होगा, हाँ या, अच्छा, अगर half D1, D2, ये तो पता है न, half D1, D2, है न, साथ में बस एक और चीज़ समझ के चलना, अगर side पता ह है, A, जिसे इसकी side अगर A है, है न, तो हम लोग कहते हैं, किसी भी side से चलो जो, A, B, C, D, रेट है, तो अपने को पता दाल गए, ये वाली side का भी length कितना हो गया, A, तो कितने लोगों को लगता है, कि ये triangle का area is equal to में कितना हो गया, half A into A into sine, अरे A, B, sine A कि जगे, A into A into sine A, और उसका double, तो कितना लिख दूँगा, area is equal to में, area, दूसरे दरीके से लिख रहा हूँ, 2 into में कितना, half into A into A into sine, बावार्थ क्या निकल गया, ये न, A square sine, बैतरी, A square sine, area is equal to में, next में जो, अगला point क्या कितना है, point number 3, ठीक है, ना मैं rectangle की बात कर रहा हूँ, ना मैं square की बात कर रहा हूँ, वो सबको पता ही है, अगले point पे, trapezium, ठीक है, third point फटा फटा फट, important point में जो जो रह गया, उसके उपर बात कर रहा हूँ, trapezium, ठीक है, trapezium क्या कह रहा है, आओ, trapezium की फोटो याद है न, रहाट है, ऐसा ले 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 ले, trapezium की फोटो, ना म रख ले थे, A, इसका नाम रख ले थे, B, इसका नाम C, इसका नाम D, ठीक है, ABCD, अच्छा, ABCD के सिवा, ठीक है, काम की बात, नमबर 1, यहां पर इस वाले एंगल को मैं theta1 नाम दे रहा हूँ, इसको मैं नाम दे रहा हूँ, theta2, रहाट है, आच्छा, यह एक लाइन निकाल रहा हूँ, दौनों में, 8 points से, इस लाइन का नाम दे रहा हूँ, यह काम है, काम की चीज़़ा तो मैं लिखा हू trapezium में base angle दे रखे हैं तो अपने को पता होना चीए base angle क्या होते हैं ठेके ना लिख लिए जिए का theta 1 and theta 2 are base angles लिख लिए theta 1 and theta 2 are base angles लिख लिए theta 1 and theta 2 are base angles अब यगला point लिखेगा second point है if theta 1 equal to theta 2 if theta 1 equal to theta 2 then trapezium is known as then trapezium is known as isoceles trapezium question यह पूर सकता है वो isoceles trapezium में दिये रखा है तो आपको पता हो जाना चीए तुरंट कि यह दोना side का angle बराबर हो गए theta 1 equal to theta 2 isoceles trapezium clear हो गया हाँ बई अगला point लिखेगा line zoning midpoint of line joining midpoint of two non parallel side line joining midpoint of line joining midpoint of two non parallel sides two non parallel side is known as is known as median of the is known as median हाँ यह भी समझना trapezium में भी median होता है is known as median of trapezium is known as median of trapezium right away बस इसके बारे में इतना ही आगले point पर चलो point number 3 के बाद 4 लेख दिया fourth point पर आजो ठीक है ना next is next ideal is chord intersecting theorem chord intersecting theorem है ना भई chord intersecting theorem क्या कहती है यह हमेशा पहली बाद तो एक circle में लगती है number 1 है ना circle के अंदर दो chords है ठीक है इस तरह से एक दूसरे काट गई किसी भी एंकल पे काट रही हो ठीक है ना अच्छा यह वाली लंबाई अगर x है यहां से आंदा की length अकर x है और यह वाल लें तकर y है और यह वाल लें तकर a है और यह वाल लें तकर b है तो लेख लिए देगा chord intersecting theorem यह वह ही है आतालमी theorem पटालमी याद है ना भी हाँ तो इसमें क्या है काम की बात देखो मैं इसको तो आसान शब्दों बोल रहा हूं तो हम लोग बोलते हैं x into y बराबर a into b X क्या चीज़ है यहां से तकिल है और यह कहां से कहां तकी चीज़ है Y नीचे से intersection point से नीचे तकिल है है ना तो X into Y बराबर A into B यह coordinate intersecting theorem होगी काम की बाद अगले point पाज़ो next point क्या कहता है ठीक है next point next point कहता है है ना next point है point number 5 cyclic quadrilateral आजाएं बात करें cyclic quadrilateral सबको ध्याने ने cyclic quadrilateral हाँ जाए cyclic quadrilateral फोटो भी ध्याने ने सबको cyclic quadrilateral जो कैसे भी बन जाए यह cyclic quadrilateral इसका नाम रख लेते हैं A, B, C, D very sure आप सबको पता होगा angle A angle A plus angle C is equal to pi and दूसरी तरह से angle B plus angle D is equal to pi आजाएं लेकले जेगा आगे यहां से आगे फोटो बना ले ला पटाफट पटाफट अगला point है हाँ ठेके बाई आपको यह तो बता होगा यह पाई जब भी बनता है तो supplementary angle कलाता है है ना अगला point लेका अच्छा मैं ती देर से इसको deal कर रहा हूं लफड़ा इसके जाद बेचा रहे हैं आगला point लिखेगा नेक्स्ट पैंट है अगला point बहुत ही काम की थियोरम है थियोरम लिखना है इसके अंदर एसा नहीं ऐसा लिखना ठेके ना ABCD four points लिखे पहले यह लिखना यह क्योंग यह बूल जाएंगों बूल जाओंगा नहीं को मेरे दिमांग से निकल देगा ABCD four points लिखे लिखे लिया ABCD four points ठीक ना are known as concyclic point ABCD four points are known as concyclic point ठीक भई उसके बाद लिखेगा बहुत ही काम की चीज़ बहुत ही काम की चीज़ condition to check condition to check ठीक न, लिखेगा condition to check weather बहुत ही काम की चीज़ है, अलग से highlight करके लिखना underline कर लेना, अच्छे जब पता होना चीज यह चीज condition to check weather all four points weather all four points are in weather all four points are in नहीं, are in नहीं are concyclic or not are concyclic or not ठीक है, are concyclic or not ठीक है, क्या तरीका क्या होता पता है concyclic को check करने का, यह आगे तक काम आती रही अगले साल हो तक, ठीक है अगर देखाता है, तो इसको यह ऐसे check करते है a, b, लेके लोग पहले दो a, b, cross, c, d plus b, c, cross a, d ठीक है न, is equal to is equal to a, c, cross, b, d ठीक है भई लिख लिया हाँ भई अगले point पह बात करता हूँ, फिर से आगे की बात क्या है, है न, यह यहां से लेके यहां तक, इसके निचे लिखना, और इस basket के निचे लिखना, यह दोनों क्या चीज है, पता है आपको लिख दे दो में, product of opposite sides, ठीक है न, product of opposite sides, ठीक है और इसके आगे लिखना, sum of, sum of product of, क्यूंकि sum कर रहे हो, sum of product of opposite side, opposite side मेरे आपने समने वाली साइड, रट्नी दोडिना है, यह रट्नी दाओगे आप तो, sum of product of opposite sides, इसका इसका प्रोड़क्ट प्लस इसका इसका प्रोड़क्ट इसका और इसका प्रोड़क्ट प्लस इसका और इसका प्रोड़क्ट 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 इसका प्रोड मेरे मुण से नहीं निकला, लेकिन कहीं कौपी में कमी ने लगे, आपको लगेगी यार, यह तो बात ही नहीं करी, यह ना, लेकिन फिर भी बात करी लेतें, लेकिन, क्योंकि कल आपने अपने जल्बा दिखा देथे था, लेकिन, लिका नहीं था, मैंने, midpoint formula, होगा राइड़ भाई next point को बात करते है next point अपना ठीक है ना next point is very good centers of triangle ठीक है बाई centers of triangle फटावट पहला centroid ठीक है बाई लेख लिया center of triangle भाई पहला center centroid denoted by g अब लेखेगा आगे अगे अना made by made by medians पता होगए यह तो made by medians ठीक है कहने हो इंटर section point of median है basically है ना पहीं लिग लिए है यह भी अच्छा made by median point number c पहाजओ ठीक है डिवाइट्स ठीक है ना मीडियन डिवाइट्स median in two is to one ठीक है ना तू के निचे लिखने ना vertex वाला side vertex वाला side two है याद रखना है यह च्छोटी बात ठीक है फोटो में क्या है खटाकट खटाकट इसको रोक दूँ में median फोटो ऐसी बनती है यह median यह median रट है नाम क्या पढ़ गया a b c यह वाला पॉइंट है जी इसका नाम d इसका नाम e इसका नाम f अमीद आपने डागराम बना लिया सभी है सबसे असान डागराम ही इसका हो इतना होता है तू और यह होता है वन खाला कि देखो ठीक है यह आयरोनी इसका ना क्या कि मैं सेंट्रोइड अभी बात कर रहा हूं और सेंट्रोइड पर दासू दासू कोशन हम पहले दिन कर चुके सबस्क्राइब कर देख्या है वह लोगों को अलड़ी आए तो इस पर उपना बेकार रहे इसपर रूपना ही बेकार है पिशले चप्टर में और इस चप्टर में अंतर क्या है हमारे पार कोडिनेट नहीं थे अब कॉडिनेट है अच्छा यह अगर कॉडिनेट है तो यह x3 y3 सही ना बई अगर कितने लोगों पता यह कौन है यह line यह कौन है यह यह median है, median क्या करती है सामने वाले को bisect करती है bisect क्या बोलते है bisect का मतलब क्या हुआ 1 is to 1, याद है ना इसका हुआ यह midpoint हो गया अगर यह midpoint हो गया तो चमंगने लगया x2 plus x3 divide by 2 कॉमा कितना y2 plus y3 divide by 2 यह तो चमंग गया और इस point के coordinate चमंगने लगया लगया और और यह वाला तो point है ना यह वाला point यह वाला point g वो इसको 2 is to 1 में divide कर रहे अगर g से 2 is to 1 में divide कर रहे direct उठाओं मैं direct पकड़ेंगे आप यह वाला point के coordinate मैं पहला coordinate उठा रहा हूँ ठीक है first coordinate नहीं वो एक से इन सबके जाब में बताएं गया तो ज़्यादा अच्छा रहे आप ही बात करूँ है ना हाँ मैं यह कह रहा हूँ वान की गुणा किसे करूँ उपर वाले के x से तो 1 इंटो x1 बोले तो x1 प्लस 2 इंटो this 2 से multiply होते 2 से 2 कड़ गया हाँ यह ना कितना रह गया x2 प्लस x3 divide by नीचे कितना 1 प्लस 2 हाँ यह ना अच्छा उसी तरह से y के लिए भी खेलूँ मा 1 इंटो this टेकर 1 इंटो y1 y1 ही हो गया और 2 इंटो this 2 से 2 कड़ गया तो कितना रह गया y2 प्लस y3 and hold divided by नीचे कितना 1 प्लस 2 अब पूरी कानी में दुबारा हैं से enter कड़िए क्या आपको पता चल गया मैं देखो लिख क्या रहा हूँ notation important है क्या इससे मैं summation x1 बोल सकता हूँ summation x1 का मतलब आप अपने आपी समझ गए triangle में 3 ही हो सकते हैं x coordinate x1 x2 x3 divide by 3 और यहां कितना बोल दूँँगा summation of y1 divide by 3 अगली पैदो next point तीक है मैं मुश्किल सिफ दो मिनिट और लूँ ना बस दो मिनिट है ना मैं साड़े साथ भी नहीं खेचूँआ है ना क्योंकि मैंने चाय नहीं पी है मेरो आगला पीरेट भी पढ़ाना है ठेक है चाय तो नाम है है के नहीं अच्छा ज़िए आगे चल दें next point थोड़ा gap चीए आप इस second point सुनना लेकिन ये ना इससे पहले कि मैं इससे बाहर निकल जाऊं लेकिन लिए जेगा median ये वाला point लिख करके चलना इस वाले पे लेकिन ना median नहीं पहले median पे बात कर ले तो important point median divides median divides triangle into equal area median divides triangle into two equal area of triangles पता है क्या जबरता चीज़ है इसको समझना आप ये वो concept है ना जो box में नहीं मिलेगा हवा नहीं लगती लोगों को पता है बाद में आगर भाई दो फोटो ऐसी है ना इसने इसका median बना लिया तो ये triangle का area और ये triangle का area equal हो गया ये बताने को कोशिश है मेरी अब देखो ये slip हो जाथा मेरे दिमाद से जल्दबाजी में ठीक है रह गया अच्छा हो बच गया अच्छा second point इसका ये तो first point हो गया second point लगे गया ठीक है ना centroid ठीक है ना centroid divides triangle in three equal parts यादे ना ये तो question अपन कर चुके है centroid divides triangle in three equal parts पकड माए ये बत नहीं है आप चाहो तो ये वाली photo बनासे तो इसका area is equal to इसका area ये दोनों का area equal है area one is equal to area two area one is equal to area two point number next फटा फट से point के yen center नहीं आप ये लेंगे तो आप टाइमलर्स है कल के दिन लेते हैं ना